जय हिंद दोस्तों, ReEducation IAS academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है अभिषेक पटेल और हम लोग एक क्वेश्चन आंसर सीरीज को शुरू किए हैं जिसमें पर्यावरण अध्ययन के UP TET में जो पर्यावरण अध्ययन के प्रश्न आए हुए हैं उनको हल कर रहे हैं। और इस कड़ी में आज हम लोग 2014 EVS में जो प्रश्न आए हुए हैं उनको हल करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्वस्थ अस्थियों के लिए आवश्यक है? अस्थियों के लिए आवश्यक क्या होता है? कैल्शियम। कैल्शियम यहाँ तीन ऑप्शन में दिया गया है। तो अब विटामिन की बात करते हैं तो विटामिन के जो होता है हमारा, यह थक्का बनने में मदद करता है। यदि कहीं कट लग गया है आपके पैर में, हाथ में, तो खून का थक्का बनने में विटामिन के हमारी मदद करता है। विटामिन ई को ब्यूटी विटामिन कहा जाता है। ये जितनी की क्रीमें आती हैं वो उनमें विटामिन ई होता है, ठीक है। विटामिन ई जो होता है वो ब्यूटी विटामिन होता है। विटामिन सी, इसकी कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है, ठीक है। स्कर्वी रोग में क्या होता है, आपके मसूड़ों से खून आने लगता है। और ये भी क्या होता है, हमारी प्रतिरक्षा क्षमता को विटामिन सी बढ़ाता है। लेकिन विटामिन डी जो है, विटामिन डी की कमी से हमारा क्या होता है, रिकेट्स नामक रोग होता है। रिकेट्स जिसे सूखा रोग कहते हैं, रिकेट्स नामक रोग होता है, अर्थात इसमें हड्डियां सूख जाती हैं। तो इसलिए अगर आपको स्वस्थ हड्डियां चाहिए, आपको कैल्शियम के साथ विटामिन डी भी आवश्यक है। हमारा दूसरा प्रश्न है कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम है। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये कई बार एग्जामों में कई तरह से आता है। मान लेते हैं इस प्रश्न में ऐसे ना आके ऐसे आया होता, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो भारत की सबसे ऊंची चोटी अगर पूछा होता तो इसका आंसर हो जाता के टू, ठीक है। हिमालय इसमें ना दिया होता, केवल ये पूछा होता भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है, तो आपका हो जाता के टू गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। अब अगर इसने दिया कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है, तो यहाँ आपका हो जाएगा माउंट कंचनजंगा, ठीक है। इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा माउंट कंचनजंगा, क्योंकि जो के टू है वो भारत में है लेकिन वो हिमालय पर नहीं है, वो ट्रांस हिमालय का भाग है, ठीक है। वो काराकोरम श्रेणी में है। काराकोरम श्रेणी हमारे ट्रांस हिमालय मतलब हिमालय से पहले का भाग है, वो हिमालय का भाग नहीं है। तो अगर हम बात करते हैं भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो आपका हो जाएगा कंचनजंगा। और यही यदि हम इस प्रश्न को ऐसे पूछते कि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, यहाँ भारत में जो है इसको हटा देते, ठीक है, हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का नाम पूछते तो आपका हो जाता है माउंट एवरेस्ट। यहाँ पूछने के तरीकों पर निर्भर करेगा कि इसका आंसर क्या होगा। यदि हिमालय की सबसे ऊंची चोटी पूछा जाए, भारत का जिक्र ना किया जाए, तो आपका माउंट एवरेस्ट हो जाएगा आंसर। यदि प्रश्न पूछा जाए कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी, तो आपका हो जाएगा माउंट कंचनजंगा।
और इस प्रश्न को अगर थोड़ा सा और बदल दिया जाए और पूछा जाए कि भारत की सबसे ऊंची चोटी, हिमालय हटा दिया जाए, इस बार हिमालय हटा दिया, भारत की सबसे ऊंची चोटी, तो माउंट केटू जिसे कहा जाता है गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। तो इस प्रकार इसमें तीन प्रश्न बनते, तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। अगला प्रश्न हमारा है, प्राथमिक स्तर पर शिक्षण की खेल विधि आधारित है। जो प्राथमिक स्तर पर जो खेल खेल में शिक्षा दी जाती है वह शिक्षण विधि के सिद्धांतों पर आधारित है या शिक्षण विधि के सिद्धांतों पर आधारित है, जिसका उद्देश्य होता है कि छात्रों को स्वाभाविक रूप से उनकी रुचि के अनुसार शिक्षा दी जाए, ठीक है, उनको रुचि के अनुसार शिक्षा दी जाए। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है? वायुमंडल की सबसे निचली परत, जब से हम ये क्वेश्चन आंसर सीरीज कर रहे हैं तब से कम से कम ये चार से पांच बार आया है ये प्रश्न। और जो हमारे वायुमंडल के स्तर हैं, पहला क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, फिर आयन मंडल, फिर बहिर्मंडल, इनके क्रम को याद रखना और उन उस क्रम में क्या-क्या परिघटनाएं होती हैं, क्या-क्या परिवर्तन आते हैं, उसको याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। अगर इस प्रश्न का आंसर देखें तो वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है, आपका हो जाएगा क्षोभ मंडल। और इस मंडल में क्या होता है, जैसे जैसे आप ऊंचाई पर जाते जाते हैं वैसे तापमान घटता चला जाता है। क्षोभ मंडल के एकदम अंतिम बिंदु पर तापमान घट के माइनस साठ डिग्री सेल्सियस हो जाता है, ठीक है, तापमान घट के एकदम माइनस साठ डिग्री सेल्सियस हो जाता है। और यहाँ पे आंधी तूफान, वर्षा, ओलावृष्टि और कुहासा, ये सब परिघटनाएं आपके क्षोभ मंडल में होती हैं। अब क्षोभ मंडल फिर जैसे आप ऊपर बढ़ते हैं तो आपका आता है समताप मंडल। ये अगर आपका क्षोभ मंडल है, ये पृथ्वी ये क्षोभ मंडल हो गया, आप इससे ऊपर जैसे बढ़ेंगे तो आ जाएगा आपका समताप मंडल। समताप मंडल में जो निचली वाली परत होती है यहीं पे आपका पाई जाती है ओजोन गैसें, ठीक है, ओजोन गैसें समताप मंडल के निचले परत में पाई जाती है। समताप मंडल को इंग्लिश में कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर, और जो क्षोभ मंडल होता है उसको कहा जाता है ट्रोपोस्फीयर। तो यहाँ पे ओजोन गैसें होती हैं जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर ले कर लेती हैं और पृथ्वी पर आने से रोकती हैं। और आपका जो समताप मंडल होता है यहाँ पे तापमान फिर से बढ़ना शुरू होता है, ठीक है, एक बार तापमान घटता है क्षोभ मंडल में, फिर बढ़ता है, यहाँ माइनस साठ होता है और यहाँ पे हो जाता है माइनस पाँच। लेकिन जब हम फिर मध्य मंडल में जाते हैं जिसे मीजोस्फीयर कहते हैं, मीजोस्फीयर में यह तापमान फिर से बढ़ना शुरू होता है, ठीक है, मीजोस्फीयर में तापमान फिर से बढ़ना शुरू होता है और नहीं घटना शुरू होता है, ये घट के पहुंच जाता है माइनस पंचानवे। मीजोस्फीयर में फिर से तापमान घटता है, माइनस पंचानवे तक पहुंच जाता है। और मीजोस्फीयर में जो उल्का पिंड बाहर से आते हैं वो जल जाते हैं, ठीक है, मीजोस्फीयर में।
और इसके ऊपर आपका होता है आयनोस्फीयर। आयनोस्फीयर या थर्मोस्फीयर कहा जाता है। इसमें क्या होता है कि इसमें तापमान बेतहाशा बढ़ता है और यहाँ पे एकदम अंतिम बिंदु तक तापमान बढ़ के 1000 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, ठीक है, 1000 डिग्री सेल्सियस तक तापमान पहुँच जाता है। और यहाँ तापमान इतना होता है कि यहाँ की गैसें आयनित हो जाती है, इसलिए इसको आयन मंडल कहा जाता है। जो पृथ्वी से रेडियो वेव फेंकी जाती है, पृथ्वी से जो रेडियो वेव जाती है तो आयन मंडल से वापस आ पृथ्वी पर वापस आ जाती है, ठीक है। ये हो गया आपका आयन मंडल, उसके ऊपर आपका बहिर्मंडल जहाँ तापमान बढ़ता ही चला जाता है। तो ये आपके वायुमंडल के जो पांच स्तर हैं, इसको याद रखना, उसको समझना बहुत जरूरी है। इससे हमेशा प्रश्न आ रहे हैं। इसका हिंदी में जो नाम है उसके हिसाब से भी आप याद कर लीजिए, उसके इंग्लिश में जो नाम है आप उसके हिसाब से भी याद कर लीजिए। अगला प्रश्न हमारा है, विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी है। विटामिन सी की कमी से आपका होता है स्कर्वी रोग, ठीक है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। इसमें क्या होता है, हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली भी थोड़ी डैमेज होती है। स्कर्वी रोग का सबसे बड़ा कारण क्या है कि आपके मसूड़ों से खून आने लगता है, ठीक है। विटामिन बी की कमी से आपकी होती है बेरी बेरी रोग। विटामिन ए की कमी से आपका रतौंधी होता है, ठीक है, आपको रात में नहीं दिखाई पड़ता है। तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी, बी की कमी से बेरी बेरी और सी की कमी से आपका स्कर्वी रोग हो जाता है, ठीक। अगला प्रश्न हमारा है, भारत की प्रथम महिला आईपीएस अफसर कौन है? ये आपकी कौन है? किरण बेदी, ठीक है। किरण बेदी भारत की प्रथम महिला आईपीएस, आईपीएस की बात की जा रही है, आईपीएस अफसर है आपकी किरण बेदी। और प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जो हैं वो आपके क्या हैं, प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं। पद्मजा नायडू ये सरोजिनी नायडू की पुत्री हैं और इन्होंने सबसे एक महिला के रूप में सबसे लंबा राज्यपाल के रूप में कार्यकाल निभाया, ठीक है। ये पहली बार पश्चिम बंगाल के राज्यपाल चुनी गई थी। हंसा मेहता जब संविधान बन रहा था उसमें ये उस कमेटी में हंसा मेहता भी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, असम का प्रसिद्ध एक सींग वाले गैंडे वाला वन्य जीव अभयारण्य क्या है? असम का एक एक सींग वाले गैंडे का जो वन्य जीव अभयारण्य है वो आपका कौन सा है? काजीरंगा। गिर आपका कहाँ है? गुजरात में है। मानस असम में ही है, लेकिन एक सींग वाले गैंडे नहीं पाए जाते, लेकिन काजीरंगा में क्या होता है, एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा अग्नेय चट्टान का उदाहरण है? अग्नेय चट्टान में होती हैं जो ज्वालामुखी में विस्फोट के बाद जो लावा निकलता है, वो लावा जब जमता है तो उस जमने के फलस्वरूप अग्नेय चट्टानें बनती हैं। अग्नेय चट्टानों में किसी प्रकार का जीवाश्म अवशेष नहीं पाया जाता, क्योंकि वो सीधे धरती से निकलती हैं, उसमें जीवाश्म होने की संभावना नहीं होती। ये बहुत ही कठोर होती है, जिसमें सिलबट्टे बनते हैं आपके अग्नि चट्टानों के बनते हैं। इसमें बेसाल्ट क्या आपका अग्नि चट्टान है। चूना पत्थर क्या है आपका अवसादी चट्टान, क्योंकि चट्टानों के तीन रूप होते हैं, एक अग्नि, एक अवसादी, एक कायांतरित। तो आपका चूना पत्थर होता है अवसादी होता है। चूना पत्थर जब संगमरमर में बदल जाता हो तो संगमरमर आपका कायांतरित हो जाता है। स्लेट और ग्रेफाइट जो होता है आपका, ये कायांतरित चट्टानें होती हैं। अगला प्रश्न हमारा है, पृथ्वी के वातावरण की किस सतह में ओजोन परत पाई जाती है?
इस प्रश्न का उत्तर आप दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अभी इससे पहले हमने इसके बारे में पूरा पूरा समझाया कि किस कौन कौन सा स्तर होता है, किस स्तर में क्या पाए जाते हैं। इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो जाए, और कमेंट जरूर करिए, ठीक है। और वीडियो को अगर अच्छा लग रहा तो आप लाइक करिए। अगला प्रश्न हमारा है कि सिख धर्म के संस्थापक निम्न में से कौन है? सिख धर्म के संस्थापक आपके पहले गुरु गुरु नानक देव। सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव, गुरु तेग बहादुर, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव। गुरु अर्जुन देव जो है सिख धर्म के पांचवें गुरु हैं। इन्होंने आदि ग्रंथ की रचना की थी, आदि ग्रंथ की रचना की थी, ठीक है। और जो आपके गुरु गोविंद सिंह हैं ये दसवें गुरु हैं, ठीक। इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना खालसा पंथ की स्थापना की थी। गुरु तेग बहादुर ये नौवें गुरु हैं, इन्होंने इस्लाम नहीं स्वीकार किया था और इस कारण उनको शीशगंज गुरुद्वारे के पास इनका कत्ल कर दिया गया था। तो सिख धर्म के संस्थापक आपके कौन है? गुरु नानक देव। अगला प्रश्न हमारा है कि भूकंप की तीव्रता नापने का यंत्र है। भूकंप की तीव्रता आप किसमें नापते हैं? आप मापते हैं इसको सिस्मोग्राफ में, ठीक है। बैरोग्राफ से क्या नापा जाता है, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। बैरोग्राफ से क्या मापा जाता है, क्योंकि इसके पहली क्लास में मैंने बैरोग्राफ के बारे में बताया था। अगला प्रश्न हमारा है कि दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन किस दिन होता है? दक्षिणी गोलार्ध, हम लोग रहते हैं किसमें? उत्तरी गोलार्ध में। उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? 21 जून को, ठीक है। ये ऑप्शन तो होगा नहीं क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। और दक्षिणी गोलार्ध में होता है आपका 22 दिसंबर। 22 दिसंबर को दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन होता है। बाकी जो बाकी जो दो डेट दिया है, एक 21 मार्च और 23 सितंबर, इन दोनों दिनों क्या होता है कि उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध दोनों में दिन रात बराबर होते हैं, जिसे विषुव कहा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम है। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक का नाम है स्वामी दयानंद सरस्वती। सत्यार्थ प्रकाश किसने लिखा था? स्वामी दयानंद सरस्वती ने लिखा था। हमारा अगला प्रश्न है कि बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? बिहू बिहू भारत के असम राज्य का लोक नृत्य है। इससे पहले असम के ऊपर एक प्रश्न आया था जिसमें पूछा था कि एक सींग वाले गैंडे असम के किस राष्ट्रीय पार्क में पाए जाते हैं, वो आपका हो जाएगा काजीरंगा था। लेकिन बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? वो है असम का। अगला प्रश्न हमारा है कि खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को कहा जाता है। जैसे खाद्य श्रृंखला होती है, श्रृंखला लाइन्स होती है, ठीक है। यहाँ घास है, घास को खाएगा चूहा, ठीक है, यहाँ घास, ठीक है, उसको मान लो खाते हैं टिड्डा, टिड्डा को खाया मेढक, मेढक को खाया सांप, ये क्या है? एक खाद्य श्रृंखला है। लेकिन अब यहाँ पे दिखा दीजिए मेढक को खा लिया बाज, ठीक है, तो ये श्रृंखला न हो गई। अब क्या बन रहा है, जब परस्पर समूह एक दूसरे को खाने लगे तो ये एक श्रृंखला ना होके क्या हो गया आपका जाल। तो परस्पर समूह को मतलब खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? खाद्य जाल। इसी प्रकार आज जो पंद्रह बचे हुए क्वेश्चन थे EVS 2014 के, वो भी हमने सॉल्व किए, और कल हम लोग सॉल्व करेंगे जो अगला होगा या 2015 2016 में EVS के जो भी प्रश्न आए होंगे उनको कल हम सॉल्व करेंगे। दोस्तों इसी के साथ हम विदा लेते हैं और आपसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें और वीडियो पे कमेंट जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें। इसी के साथ हम विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।